नमस्कार दोस्तों, हेल्प वीडियो हिंदी में आपका स्वागत है। दोस्तों, जन आधार में यदि संशोधन आपको करना है तो वो अब नए वर्जन में आप किस प्रकार करेंगे, इसके बारे में आज इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलेगी। लाइव डेमो दिखाकर मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आ सके। जन आधार में कोई भी करेक्शन करने के लिए, चाहे जन्मतिथि का हो, किसी प्रकार का करेक्शन करने के लिए हम ई मित्र के डैशबोर्ड पे आएंगे, यूटिलिटी टाइप सर्विस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें जन आधार टाइप करना है, तो यहाँ पर हम जन आधार टाइप कर लिया। तो यहाँ पर जन आधार इनरोलमेंट टू का ऑप्शन दिख रहा है, इसको सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर थर्ड पार्टी में आपको जाने के लिए पूछा जा रहा है, तो आपको यहाँ पे सिंपल सा ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद में जन आधार का जो नया वर्जन है वो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, नया नामांकन, जन आधार अद्यतन, नया सदस्य जोड़ना, नामांकन रसीद डाउनलोड। तो हमें यहाँ पर जन आधार का संशोधन करना है, उसमें यदि कुछ आपको जन्मतिथि वगैरह, तो इसके लिए हमें जन आधार अद्यतन पे हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ प्रोसेस होने में लेट हो जाएगा। आपको यदि हिंदी समझ में नहीं आ रही है तो यहाँ से आप भाषा भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें प्रोफाइल अद्यतन करना है, बल्कि यहाँ पर मुखिया परिवर्तन नहीं करना है हमें, क्योंकि हमें कुछ नाम वगैरह जन्मतिथि संशोधन करनी है। तो यहाँ पर जैसे ही आप ये क्लिक रखेंगे तो यहाँ पर ऊपर लिखा है जन आधार नामांकन में अंकित सूचनाओं में सुधार या अपडेट करने हेतु, तो हमें यहाँ पर अपडेट करना है। तो यहाँ पर हमें आईडी चुनने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। नामांकन संख्या यानी कि जो जन आधार रसीद संख्या है वो है, आधार कार्ड संख्या है या जन आधार पहचान संख्या, इन तीनों में से हमें एक चाहिए। तो हम यहाँ पर जन आधार पहचान संख्या को क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम जन आधार डालेंगे। हमें जिसका भी चयन करना है तो हमें यहाँ पर जन आधार पहचान संख्या डालनी है जो जन आधार के ऊपर लिखी होती है, वो यहाँ पे हमें डालनी है। जैसे ही हम जन आधार संख्या डाल के ओके पे क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण पूछा जाएगा कि आप जन आधार के जरिए ओटीपी भेज के करना चाहते हैं सत्यापन या फिर आधार से। अब आपको यदि आपके आधार में मोबाइल नंबर नहीं है तो आप जन आधार संख्या ले सकते हैं। तो हम यहाँ पर जन आधार संख्या लेंगे तो यहाँ पर नाम आ चुके हैं, यहाँ पर मोबाइल नंबर आ चुके हैं। अब आपको जिस बंदे का आपके पास मोबाइल लेके नंबर आया है और मोबाइल पास में है वो सेलेक्ट करना है और पुष्टि करे पे क्लिक करना। तो हमारे केस में यहाँ पर हम इस पे क्लिक कर लेते हैं, पुष्टि करे पे क्लिक करना है।
तो यहाँ पर एक ओटीपी जनरेट होकर चला गया है, तो वो ओटीपी हमें यहाँ पे डालना है और सत्यापित करे पे क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर ओटीपी डाल के सत्यापित करे पे क्लिक करते हैं। ओटीपी सत्यापन जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर आपको पूरे सदस्य दिखाई देंगे। आपको जिसका चेंजेस करना है, जो भी करना चेंजेस हैं वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। तो मेरे केस में यहाँ पर सबसे अंतिम वाले को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर जो सदस्य चुने के सामने एक टिक मार्क है वो टिक मार्क करना है और चयन कीजिए पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर अब आपके सामने सबसे पहले आपको यहाँ पर टिक मार्क करना है, जो भी आपको संशोधन करना है टिक मार्क करना है। तो यहाँ पर आधार नंबर इस बंदे का नहीं है तो यहाँ पर हम आधार पे टिक मार्क करेंगे। तो यहाँ पर ऊपर टिक मार्क करना है, यहाँ पर लिखा अभी कुछ नहीं जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर जन्म तिथि में संशोधन करना है तो यहाँ पे भी हम टिक मार्क कर लेते हैं और यहाँ पर कोई संशोधन नहीं करना है। यदि आपको कोई संशोधन करना है तो वो भी आपको टिक मार्क करना है। विशेष योग्यजन में यदि एन ए आ रहा है ना आ रहा है तो यहाँ पर भी आपको संशोधन करने के लिए इसको साथ में लेना है, वरना आपका सबमिट नहीं होगा, आपको एरर आएगा। तो हमने ये सेलेक्ट कर लिया है, हमें आधार नंबर देना है, इस बच्ची का जन्म तिथि सही करनी है और यहाँ पर विशेष योग्यजन में हमें नो का ऑप्शन चयन करना है तो हमने ले लिया। अब हम आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर संपर्क का आ गया है, ये देखना है, इसमें हमें कोई चेंजेस नहीं करना है तो हम सीधा आगे बढ़े। अब यहाँ पर देखिए शिक्षा का स्तर आ चुका है, व्यवसाय आ चुका है, वार्षिक आय यहाँ पे है तो वार्षिक आय यहाँ पर नील बता रहा है, इसे हमें सही करना होगा वरना हमारा आवेदन सही से सबमिट नहीं होगा और रसीद जनरेट नहीं होगी। तो यहाँ पर भी हमें यहाँ पर एक टिक मार्क करना है और आगे जाए पे क्लिक करना है। यहाँ पर यदि Bank खाता आपके पास है तो यहाँ पर ये टिक मार्क आप तीनों कर सकते हैं, आईएफएससी कोड, Bank का नाम और खाता संख्या के लिए। यदि बच्चा है कोई और उसका अकाउंट नहीं है, आप ऐसे ही अभी छोड़ना चाहते हैं तो आगे बढ़े पर जाए पे क्लिक करना। अब पहचान दस्तावेज संबंधित यदि आपको कोई जानकारी चेंजेस करनी है तो यहाँ पे टिक मार्क करना है, नहीं है तो अद्यतन करे पे आपको वापस क्लिक कर देना है। अब जो भी आपने ऑप्शन किए, देखिए ये ऑप्शन ओपन हो चुके हैं। अब यहाँ पर ये खाली जगह आ चुकी है, आपको यहाँ पर आधार नंबर टाइप कर लेना है। तो हम यहाँ पर आधार नंबर टाइप कर लेते हैं। तो बहुत कुछ पहले से अभी चेंजेस हो चुके हैं, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब आपने आधार नंबर डालने के बाद में यहाँ पर सर्च का ये ऑप्शन है, इसे आपको दबाना होगा, वरना आपका आधार यहाँ पर, अब यहाँ पर आधार में जो मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी चला गया है, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर लेकर लगाना होगा।
ओटीपी लगाकर हम जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर OTP verified, your OTP successful verified ये आएगा। तो अब यहाँ पर प्रोफाइल का जो पिक्चर है वो भी चेंज हो जाएगा, जो आधार में है वो आ जाएगा और जो आधार के अंदर जैसा आपकी जन्म तिथि वगैरह है वो सब कुछ चेंज हो जाएगा यहाँ पर। अब आपको और ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं करना पड़ेगा। जो भी आपके आधार के अंदर जन्म तिथि है वो भी चेंज हो चुकी है, जो भी बायोडाटा आपका आधार में था वो सब कुछ यहाँ पे आ चुका है। तो आपको एक बार फिर भी चेक कर लेना है, क्योंकि अभी मेरे को जन्म तिथि भी चेंज करनी थी, लेकिन मैंने आधार नंबर लगाकर सर्च किया और ओटीपी वेरीफाइड किया तो आधार में जो जन्म तिथि थी वो ऑटोमेटिक यहाँ पर संशोधन हो चुकी है। अब आपको अगले पे क्लिक कर देना है। लेकिन यहाँ पर हमने पीछे यहाँ पर विशेष योग्यजन का ये ऑप्शन भी हमने ओपन किया था, इसमें आपको नई पे क्लिक कर देना है और अगले पे क्लिक करना है। यहाँ पर सब कुछ आ चुका है, आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है। अब हमें यहाँ पर अगले पे वापस क्लिक कर देना है। यहाँ पर वार्षिक आय यदि बच्चा है तो जीरो और अलग जो भी अदर भी यदि आय हैं तो वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेनी है। बैंक विवरण हमने खाली छोड़ा था, यहाँ पर पहचान दस्तावेज भी हमने खाली छोड़ दिया था। अब यहाँ पर दस्तावेज में आपको आधार नंबर आपने अपडेट किया है तो यहाँ पर आपको आधार अपडेट, आधार की कोटी कॉपी यहाँ पर अपलोड करनी है, तो यहाँ पर हमें पीडीएफ डाल के अपलोड करनी है, तो हम यहाँ पर पीडीएफ अपलोड कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमने फाइल भी अपलोड पीडीएफ में कर ली है आधार कार्ड की। अब प्रस्तुत करे पे हमें क्लिक करना है। प्रस्तुत करने पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सक्सेस का एक ऑप्शन आ रहा है, data update successfully, yes show me the receipt. अब आप क्लिक करेंगे रिसिप्ट पे तो आपको जो आपने अपडेट किया था उसका यहाँ पर प्रिंट आउट आ चुका है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी आ चुके हैं। आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। तो हम यहाँ से इसका प्रिंट आउट दे सकते हैं। तो ये लो, हमने यहाँ पे से इसका प्रिंट आउट भी दे दिया है। लेकिन दोस्तों अब ये जब तक जन आधार में ये अपडेट नहीं होगा, जब तक आप इस जन आधार में किसी प्रकार का किसी दूसरे मेंबर का आप जन्मतिथि या आधार नंबर कोई भी अपडेट नहीं कर सकते। जब तक ये यदि पेंडिंग रहेगा ग्राम सेवक से वगैरह से, जब तक आप नहीं कर सकते। और जब आपका ये सब कुछ रेडी हो जाएगा और इसका तो उसके बाद में ही आप दूसरे किसी मेंबर का कुछ अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।